गुड मॉर्निंग ट्रेडर्स, वक्त हो चुका है 9:44 और अगर हम देखें तो मैं आपको एक बढ़िया कंसेप्ट अभी दिखाता हूँ जो बैंक निफ्टी के एक मिनट के चार्ट पे फॉर्म हो रही है। अब देखो, आ, पहले तो हम ना मार्किंग कर लेते हैं। एक मिनट का चार्ट है और हुआ है गैप अप। ये उस पर्टिकुलर वन मिनट टाइम फ्रेम के कैंडल का लो है, तो फर्स्ट टाइम लो ब्रेक होने की अटेम्प्ट हो गई है, ठीक है। अब इसका लो जो है, जो ब्रेकआउट कैंडल अटेम्प्ट हुई थी उसका लो और एक कैंडल ने क्लोज कर दिया, यानी बेसिकली हमको एक ट्रेंड पता चल रहा है, लोअर लो फॉर्म हो रहा है, ठीक है। ये दिन का टॉप है जहां पे सेलर्स एक्टिव थी। ये जो करेक्टिव मूव रहती है ना, ये अभी उस पर्टिकुलर हाई को ब्रेक नहीं कर पा रही, यानी सेलर्स अभी भी सिस्टम में। तो यहाँ पे एक्चुअल गेम हो रहा है। ये जो फ्रेश सेलर्स है ना, ये मार्केट में अभी एक ट्रेंड डायरेक्शन देने के लिए कैपेबल है। तो यहाँ पे क्या ट्रेड अपॉर्चुनिटी हम देख सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे ये वो पर्टिकुलर जोन है जो मैं every single day TCI study circle पे मार्क करके देता हूँ, ठीक है। तो लोगों को पता चल जाता है भाई कौन सा वो जोन है जहाँ पे हम एक्टिवली ट्रेड कर सकते हैं, कौन सा वो जोन है जहाँ पे टारगेट बुकिंग कर सकते हैं, ट्रेलिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप अभी भी TCI STUDY CIRCLE का पार्ट नहीं हो तो मेक श्योर करो पार्ट बन जाओ। यहाँ पे मैं पहले तो एटीएम फाइंड करता हूँ। एटीएम चल रहा है फिफ्टी वन नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो सिस्टम पे अपना पुट रख लेते हैं। कल भी बहुत लोग बोल रहे थे कि कंसेप्ट इंटरेस्टिंग है, लेकिन क्या इसके बेस पे रियल ट्रेड लिए जा सकते। तो यहाँ पे एक स्कैल्प अपॉर्चुनिटी हम देखेंगे, एक मिनट का टाइम फ्रेम है। आप देखो 160 के अराउंड में आ, ये जो फिफ्टी वन नाइन हंड्रेड का पुट है, इसने एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन किया हुआ है, राइट। तो इसी का बेस जो है ये हम एसएल रख लेते हैं। तो यहाँ पे एक प्रॉपर पहले तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सेट कर लेते हैं, क्योंकि अगर बेटर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है तो ही हमको ट्रेड करना है, ठीक है। तो जो फ्रेश सेलिंग आई थी, जो मैंने बोला सेकेंड लेग ऑफ सेलर है, ठीक है, इसके हाई पे हम एसएल प्लॉट कर लेते हैं और यहाँ पे अपनी एंट्री बन जाएगी। तो चलो एक क्विक ट्रेड ले लेते हैं। अगेन सोलॉट्स के साथ में ही हम ट्रेड करेंगे, ठीक है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो तो बढ़िया दिख रहा है, ट्रेंड कंटिन्यूएशन के साथ हम जा रहे हैं। देखो ट्रेंड जब बनता है ना किसी भी डायरेक्शन में, ठीक है, तो दो तीन तरीके होते हैं आपको ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, ठीक है। अभी जो मैं आपको ये जो स्मार्ट मनी वाली कंसेप्ट बता रहा हूँ, ये एक वे हो गया। चलो कम ऑन, मार्केट में एक अच्छा खासा मूवी हमारे डायरेक्शन में देना स्टार्ट कर दिया। बोल सकते हैं आगाज तो अच्छा हुआ है, देखते हैं अंजाम कैसा होगा। लेकिन जनरली ना कभी भी आपको आपके डायरेक्शन में मार्केट जाते दिखे, सबसे पहले कुछ करना है तो एक स्मार्टली हमको ट्रेलिंग बिठा देनी है, ठीक है। जैसे जैसे लोअर लो बनेंगे ट्रेल बिठा देंगे। और एक की जोन जो मुझे दिख रहा है मार्केट में वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर मार्केट स्लोली मेरे डायरेक्शन में जा रहा है, मैं सिस्टम में बना रहूंगा। इनकेस अगर इस पर्टिकुलर जोन में मुझे दिखता है कि कुछ रिट्रेसमेंट आ जाए, मैं कुछ क्वांटिटी और फिल कर लूंगा। लेकिन मार्केट अगर बहुत तेज मूव कर रहा है तो मैं ट्राई करूंगा कि पार्ट बुकिंग कर लूँ और वहां पे अपने रिस्क को पूरा न्यूट्रल कर दूं।
लेट्स सी, देखते हैं। ये जो जोन होता है ना कंसोलिडेशन जोन, इसको बहुत सीरियसली लो आप। अगर मार्केट इसी जोन पे फिर से आता है, अगर सेलर्स एक्टिव है तो इस जोन में मैं और कुछ क्वांटिटी ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो और पुट्स मैं थोड़ा ऐड कर दूंगा। अगर कंटिन्यूएशन आता है तो कोई बात नहीं, लेकिन कंटिन्यूएशन बहुत तेज आता है तो हम थोड़ा एम करेंगे कि पार्ट बुकिंग भी कर लें, देखते हैं। अभी थोड़ा आईसीआईसीआई बैंक ही लग रहा है जो बुलिश है, अदरवाइज कोई ऐसा स्ट्रक्चर हमको दिख नहीं रहे हेवी वेट्स में जो बैंक निफ्टी को इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट देंगे, ठीक है। ये वो कंसोलिडेशन जोन है 51,800 वाला, ठीक है। ये अगर अप्रोच होता है, बहुत तेज अप्रोच हो रहा है तो मैं यहाँ पे कुछ पार्ट बुकिंग और ट्रेलिंग कर लूंगा। अगर बहुत स्लोली आराम से जा रहा है देन इट्स परफेक्टली फाइन, हमको ट्रेलिंग करने का फिर अपॉर्चुनिटी भी मिल जाएगा। तो देखते हैं। <coughs> कल भी मैंने ना इंस्टाग्राम पे एक कंसेप्ट बताई थी प्राइस एक्शन की, तो बहुत सारे ट्रेडर बोल रहे थे क्या इसको रियल मार्केट में हम यूज कर सकते हैं। तो सिमिलर कंसेप्ट है, जहाँ पे ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हम पहले कर रहे हैं, उसके सामने एक ट्रेड हम देख रहे हैं जहाँ पे बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल रहा है तो हम काम कर सकते हैं। बहुत लोग बोलते हैं कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो उतना लुक्रेटिव नहीं रहता है। भाई आप ऑप्शन स्कैल्पर हो, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे आप ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। अगर अपने डायरेक्शन में मार्केट जा रहा है, आपका हक नहीं, ये आपका ड्यूटी है कि कुछ पार्ट बुकिंग कर लो। आप बोलेंगे नहीं नहीं लूंगा तो one is to two, one is to three, ये बुकिश कंसेप्ट है। अगर आप इस तरीके से ट्रेड करने बैठोगे ना, आइदर रिस्क को ट्रेल नहीं कर रहे हो या फिर आ, आ, बड़े रिवॉर्ड्स के लिए बैठे हुए हो, नहीं मिलता है तो बुक नहीं करोगे, चलो बढ़िया मुँह आ गई, तो फिर काम नहीं बनेगा, ठीक है। देखो जो लेवल हमने मार्क करके रखा है ना, उसी लेवल को एक बड़ी कैंडल अप्रोच कर रही है, तो कुछ क्वांटिटी में पार्ट बुकिंग कर लेता हूँ। जैसे मैंने आपको बताया तो ओवरऑल अपने सौ लॉट है सिस्टम में, तो हाफ क्वांटिटी हम यहाँ पे निकाल देते हैं, ठीक ही है। क्योंकि जनरली क्या होता है ना, एक बड़ा कैंडल बन जाता है ना तो उसका रिट्रेस भी हेवी हो जाएगा, ठीक है। ऑल राइट, एक अच्छा खासा एग्जिट हमको मिल गया है। पार्ट बुकिंग किया, कुछ क्वांटिटी मेरी अभी भी सिस्टम में है। अब ये देखो एग्जैक्टली उसी बाउंस जोन पे आया हुआ है जहाँ पे पीछे हमने देखा था कि मार्केट बार बार टेस्ट करके ऊपर आया हुआ है। तो बेटर मैं एक ही मिनट में बढ़िया हमको प्रॉफिट्स हो रहा है और हम फोर्टी फिफ्टी परसेंट अगर मैं देखूँ तो प्रॉफिट हो रहा है मुझे, तो इट्स ओके। मॉर्निंग का स्कैल्प हम खत्म कर लेते हैं, अगर फिर से अपॉर्चुनिटी मिलती है फिर से बैठ लेंगे, लेकिन दैट्स परफेक्टली फाइन। क्योंकि एक बार एक बढ़िया मूव आपके डायरेक्शन में आ जाता है ना, मैं तीन चार दिन से देख रहा था एक बढ़िया मूव मेरे डायरेक्शन में लगता है, अगर मैं पार्ट बुकिंग करके बैठा हुआ हूँ तो ऑलमोस्ट नेट टू नेट ला के रख देता है।
चलो एज एक्सपेक्टेड हाँ, वो उसी पर्टिकुलर जोन में बाउंस ले रहा है। नीचे के जो जोन है आप देखो बैंक निफ्टी में, ठीक है, उसी पर्टिकुलर जोन में जो 51,700 के टारगेट अभी भी ओपन है, लेकिन जो कि एक ही बड़े कैंडल में बढ़िया मूव आ गया। मेरा ऑब्जर्वेशन रहता है कि मार्केट अगर उसी जोन में स्लोली आता है ना तो ऑप्शन के प्राइसेस उतने नहीं बढ़ने वाले। तो बीइंग अ बायर कल एक्सपायरी है तो थीटा इरोजन थोड़ा फास्ट हो जाता है, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना ही बेटर है। चलो एंटायर क्वांटिटी बुक हो चुकी है। मैं अगर आपको ओवरऑल ट्रेड दिखाऊँ तो ऑर्डर्स में भी आप देखोगे 946, 949, ठीक है, हार्डली तीन से साढ़े तीन मिनट में अपना ट्रेड खत्म हो चुका है। आई होप इस पर्टिकुलर ट्रेड में आपको एटलीस्ट ये पता चला कि मैं क्या देख के ट्रेड इनिशिएट करता हूँ, क्या कंसेप्ट्स मेरे माइंड में रहते हैं, ठीक है। गाइस अभी जो आपने ये ट्रेड देखा ना, ये एक मिनट के टाइम फ्रेम पे लिया गया ट्रेड था, यानी डिसीजन मेकिंग भी एक मिनट के टाइम फ्रेम पे हुई, इंपॉर्टेंट जोन मार्किंग भी एक मिनट के टाइम फ्रेम पे हुई और उसके सामने एग्जीक्यूशन जो था वो भी उसी टाइम फ्रेम पे हुआ। तो बहुत सारे ट्रेडर्स मुझे पूछते हैं कि हमें एक अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैसे मिले। गाइस ये जो चीज है ना जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ये आपके नोटबुक में ना मेंशन कर लो। आप ऑप्शन बायर हो, एक मिनट का टाइम फ्रेम पे आप स्कैल्पिंग करते हो, एज अ स्कैल्पर आपकी एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए। रिजल्ट वेरी करेंगे, कभी आपको 10-15%, कभी आपको 50%, जैसे हमने आज 50% का ट्रेड निकाला, कभी आपको 100 और 150 गुना भी रिटर्न मिल सकता है। बट बीइंग अ स्कैल्पर आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी होनी चाहिए। उसके पीछे ट्रेड मेक जो आप करते हो, जो ट्रेड डिसीजन लेते हो, उसका लॉजिक बहुत क्लियर होना जरूरी होता है, ठीक है। तो ये लॉजिक मेकिंग कैसे की जाती है, जहां पे हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करें, जोन मार्किंग करें और अच्छे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रखें, इस सारी चीजों की डिटेल वीडियो मैं आगे जाके बनाने वाला हूँ। और ये डेडिकेटेड वीडियो जो रहेगी ये सीरियस ट्रेडर्स के लिए रहेगी। आई होप इस पर्टिकुलर वीडियो से आपको बहुत सारी लर्निंग मिली होगी और जो ये स्मार्ट मनी कंसेप्ट है मैं धीरे-धीरे और अच्छे से आपको एक्सप्लेन करते जाऊंगा। आपके एंड से जो भी सारे सजेशंस है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर चाहिए। एट द सेम टाइम अगर आप इस तरीके की वीडियोस अप्रिशिएट करते हो उसकी भी एक्नॉलेजमेंट आप कमेंट बॉक्स में दे दो, मुझे बहुत अच्छा लगता है। वीडियो अच्छा लगा लाइक करो and subscribe TRADING CAFE INDIA.